हालो गाई शकल का सागतो फिरेलाम आमी दा फूल्फिल्मेंट आज के आलोचुना कोरवो ओल्ल इंग्लिश पोईट्री बा एंगलो सैक्षन क्रिश्यान पोईट्री फ्रोधमे आमी आलोचुना कोरे नभो एई बिशायटी करों बिभिल्णो उनिवर्सिती र एंग सेंस्ट एग्जामे एई प्रोश्नोटी पोड़े थाके प्रधमे आलोचुनार पोड़े आमी उनिवर्सिती कोस्टेंटा कीभवे उत्तर कोरते होई शे बिशायटी आलोचुना करवो एई बिशायटी आलोचुना जावार आगे ताई शकल बंदुदेर काचे अनुरोद राक्ष जारा प्रोथो में सचो आजके आई दी फुल्फिल्मेंट चैनल है तड़ा प्लीज प्लीज सब्सक्राइब दा चैनल एंग्लोसेक्सम क्रिश्यन पोड़े और दा ओल्ड इंग्लिश पोड़े एई इनिश्टर होए चे ओल्ड इंग्लिश दिटरेचर एंग्लोसेक्सम लिटरेचर बा एंग्लोसेक्सम पिरियोड सम परके शकल छात्रो छात्री एक्टा बैक्ग्राउंड नौलेज ठाका प्रयोड एई भी शहे आमी अन्यों एक्टी वीडियो कोड़वो शही वीडियो टी शकले देखे नेवे किन्तु आज के जेटा अलोचो लाक मुट्ते चोलेची रिलिजियास पोएटी वर्ल इंग्लिश और एंग्लोसेक्सम ट्रिश्यान पोएटी प्रोजदमाई बोले राखी जे एंग्लोसेक्सम ट्रिश्यान पोएटी जे पिरियोडे शेल पिरियोडे आमना तीम नरोंगे कोविता देखेची एगलो सेक्षन हिरोईक पोईटी जे कोविता गुलोर मद्दे विरोत्तो आचे एगलो सेक्षन एलिजियाक पोईटी जे कोविता गुलोर मद्दे एलिजियाक लोट विशम्नो शूर आचे एवां Christian poetry जेखाने religious content आचे किन्तो आमादेर भूस्ते हमे ओल्ड इंग्लिस पिरियोड एंगो फेक्सन Christian poetry क्यानों नाम करोन होये छे ओल्ड इंग्लिस ए लिडरेचार्टा पोच्ची आमरा ब्रिटेने जाणा बास करतो सेई सब मानुसेरा तादेर साइतो तो ओल्ड इंग्लिस पिरियोडे जाणा बास करतेर ब्रिटेने ब्रिटेन किन्तु बिविन्नो समये बिविन्नो देशेर मानुसेरा येशे सेखने बशोतिय स्तापन करे एवां तारा ब्रिटेनेर शासो के रुपान तुई तो हर तो ब्रीटेनेर मानुस रा अमना देखते फिलाम रोमन रा अनेक दिन सासम कर लो रोमन राजा आक्ष्रमाए देख लो जेस स्कोर्ट लाइंड एवंग आयर्लाइंड एर बहुत तमान जादर के आमना बोली जेद इतिटेशन नाम शेखांगार मानुस रा ब्रीटेन के दखन कोरते उद्ग्रीव जखन होलो तखने ब्रीटेनेर रोमन रा या जार्मान देर के आमन्त्रन जानालो शाज जयर जोलनो किद्धु जार्मन रा एशे की कोड़ो? बृतेन जॉय कोरे निलो एबं तारा जार्मन स्वाम्राज्यो अस्थापन कोड़ो ताने ये जार्मन जाती जारा एशे चिलो तादेर मुद्धे सब्चे बेशी संकक मानुष्रा चिलो एँगेल्स तार परे संकक छिलो सैक्सन्स एबं कीचु जूट संक्र दाय एबं एई सब मानुष्रा आर उखारे जारा बास करतो तादेर मिथोस क्रियार पले भाब्वी निमायर पले शाहित्तो रचोला होतेर शुरू करलो एबं शाहित्तो गुलो के ताई आमरा बोले था की एंगलो सैक्सन्स क्रिस्टियान पोईट्टी तावले आमरा बैकड्राउंड दे शुरू थे आमरा एई जिनिस गुलो एक टुँ आलोचोना कोरे नवो तार परे एंगलो सैक्सन्स बी, सी एबं डी आचे एंगलो सैक्सन्स पोईटी कामेर कोबिता निये दू जोन मेजर कोबी आचे देरा टू मेजर कोईट्स केट्बोन एड कीनेवोल अमरा यहुँं केट्बोन के निये आलोचोना कोरे हो केट्बोन हैं कोईट्ट कोबीता जेनेसिस, एक्सोडास, डैनियल एवाँ सम्स्वाट पोएम्स जाचीफ हचे, Christ and Satan जेनेसिस, एवाँ वी दूटी पाठे आचे एक्सोडास, 589 lines डैनियल, 765 lines कोबिता, एवाँ दाचीफ पोएम्स Christ and Satan आशोले तींठी आंशे विभवतो आचे लेंट अम्से बिभवतो आचे एवाँ पोड़े आम्रा कीने उल एई कोबिता निया आला चोला कोड़वो कीने उल पेर कोबिता गुलो के आम्रा दूटी भागे वाद कोरची जे कोबिता गुलो एटार साख्षर कोरा चेलो शे गुलो के बलाचे उईची सिगनेचर जुलियाना, एलीन, क्राइस, एवाँ फेर्टस अब दे आपसोंस और जे कोबिता गुलो तार सोईकर आचेलो ना किन्तुत आम्रा बोले था की एई कोबिता गुलो कीने उल पेर लेखा तार मुद्धेर माये चे आद्रियास, ड्रीम अफ दे रूड, गार लाक, एवाँ फेनिक्स अबसे से आम्रा एक्टा कॉन्कुलूशन बा उपसोंहार टान्बो से उपसोंहारे देखाबो की भबे Old English heroic poetry ते के थिम गुलो चेंज होते होते religious poetry ते रुपांतिक होया चे ताहले चलो एवाँ आम्रा की भबे नोट लिग्भो एवां नोट लेकार शाते-शाते आलोचनार माद्धवे Old English religious poetry बा एंग्लो सेक्षन poetry सम करके सम्मों धारणालाव अखुन आम्रा विशाद भबे एंग्लो सेक्षन Christian poetry ता जान्भो एवां की भबे अमदे परिखाय लिग्भो शेई विशय आलोचना कोची The introduction of Christianity into England exerted a deep and abiding influence on its literature Christianity अक्टा प्रभग थे ले चिलो शाइव थे नुप्रे The Anglo-Saxons has been a religious people before their conversion in the 7th century ताले Anglo-Saxons मानुषेरा छिलो religious किन्तु तादेर सेई धर्म बोत्ता छिलो paganism बहु देभोताय तारा विश्रास करतो आर ब्रिटेनेर मानुष जारा बास करतेन तारा छिलेन Christian अथत Christianity अल्रेडी ब्रिटेनेर मानुषके प्रभावितो करे छिलो तादेर के convert करे छिलो किन्तु जार्मन थेके जगन एंगल-Saxons जूट संप्रदायर मानुषेलो तादेर विश्रास छिलो paganism किन्तु ताड़ा एवर Christianity प्रभावे तादेर चिंता एवं चेतना परिवत्तित होलो वें देयर कन्भावे देयर रिलिजियोस फार्भार डिपेंग जखन ताड़ा कन्भावेट होलो धर्मयो चिंता भवनाटारो गभीर ताड़वलो हावेवे Christianity came to England in two streams Christianity दूती धड़ा एशे चिलो One from Rome the other from Ireland Rome थेके एक्टी धड़ा अरेक्टी धड़ा एशे चिलो The first left no lasting records Rome ये प्रभाव्ता तारकुम्रस थाई अरेक्ट चिलो But the second converging cheaply on नर्दाम भ्रिया ये दित्यो धर्णाटा येटा मेली नर्दाम भ्रियां थेके येशे चिलो Founded school नेम नर्दाम भ्रियां school ये तारक्टा गोस्थी पतिष्टा कुर्लो शेटा के बलाऊचे नर्दाम भ्रियां school It is this school which produced Bid and Kedmon It is this school which produced Bed and Kedmon and Kinewulf the founders of two schools of poets who wrote the Christian epics of the period ने दुई स्थी तो इरी कॉर्लो दुई स्थी तो इरी कॉर्लो दुई स्थी ने श्कूल बला जयते पडे तारा Christian epics of the period जाना लिखे चिलेन शेई कोविदेर स्रुष्था Kedmon the first Christian poet of England received according to Bed divine inspiration to sing of the creation and to turn the Old Testament into song ताले Bed बल चेन जे Kedmoni होलेन शेई कोवि जा गभीर अनुत्रणा divine inspiration छीलो to sing the creation ये श्रिष्थी के कोविधा अई तुले दोर्ते and to turn the Old Testament into song इवां Old Testament स्टोरी गुलो गटना गुलो संगीत आकारे परिवेशन कुरते गटना to Kedmon has been ascribed three paraphrases of the scripture namely Genesis, Exodus, Daniel and the chief being Christ and Satan अल्रेडी आमी भाइट बोडे आलोचना कुरे तो माना तुमादेर पथो में बोले छी जे केट मरे जे बोईगुलो Genesis, Exodus, Daniel एई शोंस्तो कोभीता एवां some shorter poems किचु छोटो कोभीता जार मुखो कोभीता होलो Christ and Satan बोडे आछे तुम्रा देखे निते बाल Genesis has two parts तार Genesis एई कोभीतार दूटी आंशो divergent in style A and B A is a paraphrase of the scriptural text A acta शोरली करोन बोडोना कोभीता किचे of the scriptural text by the text with expansion of one-like episode and flower जे खाने बोडनी तो आछे जुद्धर जुद्धर मत घटोना एवां फ्लाट बोडनार विबोनाचे बी the final part records the fall of angels जेनेसिस बी ते की आछे जेटाके शुंदर अंशो इको बिदार शेखने की भवे देब्दूतेरा उपोड थेके नीचे नेमे छी लेन शेई भर्णो नाचे इन आर्टिस्टिक क्वालिटी जेनेसिस बी शुपेलियर अन अकाउंट अव लाइबलिनेस अव स्टाय अचपके प्रचितो करे to conclude that Milton must have been familiar with the केड्मोनियन जेनेसिस जे Milton हय तो केड्मोनेर एई जेनेसिस कवितार साथे परुचितो छिलो Exodus 589 that is 589 lines Exodus जे कविताटा is a forceful description of the disaster of Faraos Army at the Red Sea की बनोना आचे तम्रा जानो Faraway Army शही समुद्रे Red Sea दिये जहन पार होचिलो तार कडे शही जले डुए की अवे माडा गिये चिलो शही घटो ना निये The poet has captured to some extent कोभिकी चुखी चुआंशे capture कुरे छेन the older epic note Prachin Mohakabhikshur by displaying considerable swift vivid description and martial favor एकाने तूले दोले दोले चेन Next Poem Daniel A Poem of 765 lines is a paraphrase of the first five chapters of the Vulgate version of Bible Bible first five chapters Bible ये भालगे फार्शन अचे तार पेरा फ्रेश बला चलेटा It is a didactic in tone with very little of the heathen spirit in it It is rather tame and restrained in style Style ये दिक्तेके tame or restrained Next Poem Christ and Satan आमना भुले चिला जे साम स्वाथर Poem सच चिलो केड मने जा चीप Poem सर्ष्टो को भी ताठा चिलो Christ and Satan एको नम राई Christ and Satan स्वंपर के आलो चला को Christ and Satan is actually a book of three poems Lament of the fallen angels 1st book presents a lamenting Satan एकरे एक्डेब्दू से क्रौन रातो The Harrowing of Hell The Harrowing of Hell describes Christ's invention of the underworld One Christ क्राइस्ट की भावे नडो के गिये चिलें तार बार्णोना And the last एई हम्षोठा Is about temptation of Christ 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 एर प्लोवन स्वंपर के बोचे The poem is marked by a plaintive tone and a moralizing tendency Plaintive tone आचे और moralizing tendency आचे The subject of Judith with its fighting bloodshed and frenzy appealed to the pagan strength The subject of Judith एर भिशोएटा की pagan strength आचे In Christian Poet And we have a vigorous result एवं जा फ्ल्षवरूब आट भिगरस रेजाल पाही It deals with the apocryphal story of Judith Judith एर शाई गौलपो The Hebrew heroine cutting off the head of the Assyrian General Hollow Furness Assyrian General Hollow Furness एर गौलाखेटे पेले चिलो Hebrew heroine की वावे शाई विशोईनिये But the Anglo-Saxon fault of prolixity of words And lack of clear conception of characters and action Have murdered the narrative किन्तु बनोनाटा के माटी कोले दिये चिलो की Prolixity of words सब देर जथात्रता नाथागाय एवं लैक of clear conception of characters and action चरित्रो एवं घटोना संपरके सम्मोग पुरिष्का धार्णा नाथाकाय ताले यातखोन अम्रा आलचोना कॉर्लाम केट्मोन संपरके केट्मोने स्रिष्टी संपरके तार कोभिता गुलो संपरके याकोन अम्रा कीने उल्फ संपरके अलचोना कॉर्बों कीने उल्फ is the first poet of English literature to leave his signature in his works Juliana, Elene, Christ and Fates of the Apsal अम्रा बो पोथमें ही बोले चिला येकीनी उल्फे दुधरोनेर कोभिता अम्रा आलचोना कॉर्बों कीचु कोभिताय तार signature कडा आचे शही कोभिता गुलोर मद्दे Juliana, Elene, Christ and Fates of the Apsal अही गुलो आचे the other poems without his signature but ascribed to him are Andrius, The Dream of the Root, Gatlak and Phoenix अर येकोभिता गुलो तार सोई कडानें किन्तु ताके आरोपितो कडा हाय येकोभिता गुलो तार लेखा येवार पत्यक्ती कोभिता संपर के आलो चना इन कीनेवुल the influence of Charles is more clearly marked चार सेर प्रभाप कीनेवुल पेर उप्रे खुप स्पोस्ट अतो Julianna based upon a Latin prose war Julianna अटा Latin prose war के उप्रभित्ती कोरे लेखा tells the life of a devout Christian maiden who died a martyr to her fair कार स्वंपर के a Christian mate स्वंपर के जे तार विश्वाशर पती निजयके विश्वाक्तोत शर्ग कोरे चिलो शोहिदेर मित्तु बरोल कोरे चिलो the poet shows some originality in the improvement of the heroine's character कोभी ता निजयस्वता देखिये चेन एई heroine चरित्रेर बैखार एबंग बर्लोनार by highlighting her saint-like qualities तार सेंट शन्नाश निशुलाप क्वालिटी प्रकास कोरे The pagan love for world-like atmosphere and blood-curdling phrase is still discernible though dharma has turned spiritual. ये प्यागर लाप जुद्धेर मतो परिस्थिती परिवेश एवां रक्तो हिंकडा बिभिन्न फ्रेज सब्दो चयोन जोदियो हैकुन रोयेगा चे किन्तु शही अस्त्रोटा आर्मार्टा रुपांत्रित होये चे एक्टा आत्तिक, spiritual, आध्धातिक अस्त्रे एलीन, उन्नो एक्टी कोविता, tells of the finding of the true cross of हेलेना एकी विशाईनिये बोल्चे, हेलेना, the mother of emperor Constantine सम्राट Constantine एर मार छिलेन हेलेन तार स्ट्रीकरेर क्रोस खोजानिये एकोविताटि The poem is a document illustrating the new cult of cross कोविताटि एक्टा, document, वेदाडिये चे जे, cross ay, फ्रोति नोतुन विशाईनिये किशे विशाई, किशे symbol, cross, the symbol of Christian faith जे, cross, symbol of Christian faith, Christian विशाई, Christian विशाई The clamor and pomp of war shows the old barbaric strength एई जाग जामो जुद्धे जे प्राचीन बारबारिक, strength अके प्रकास करे बार बारचीत And the epic manner of describing the voice of Helena, एवां महाकव्विक जे अंगिः, जे style, Helena र समुद्रो जात्र र बार्नोना, adds life and color to the narrative बार्नोनाय जानो रोंग और जीवन संग्योन करे Next, Kovita, Christ. Christ, a poem of 1700 lines, in three parts, narrates the life of Christ from the day of his advent to the day of judgment. ताली, Christ a Jesus Christ a given advent, day of advent थेके day of judgment शेज विचार पोजन तो घटनार बार्नो ना करे Historically, its importance lies in the great influence it exerted on the English thoughts in the poet's time. एर गुरत्तो की ये कोभी ये समाय निक्षेन, सही समाय र मानुषेर, चिंता, चेतनाय, ये कोभी थाटी खुब प्रभाप फेला चेला। Besides, the dialogue between Mary and Joseph in the first part of the poem offers the earliest extent dramatic passage in the English literature. इंग्राजी शाइते, earliest, सब्चे, प्राचिन, dramatic passage बलते, नाटो कियो passage उपोहर दिये चलाई कोभी थाटी. The poet blends wonderfully, कोभी खुब चमतकार भवे मिशे दिये चेन, the music of sorrow, for sing with the music of joy. दुखेर शूर, गार, पाप पराजुन्यो, दुखेर ब अनुतापेर शूर, with the music of joy, शेई सथे मिशे चेन, आनदेर शूर. In forgiveness to achieve artistic unity, In forgiveness to achieve की कारणे, शोइल्पिक एकोता अर्चुन कराचुन्यो. The Interest of the Fates of the Apsals, अन्यक्ति कविता, a short poem on the poet's reflection on the adventures of the various Apsals. विविन्यो देब्दु तेरा जखन तदेर adventure शुरू करे चिलो, शेई adventure एर बर्णो ना आचे एखानी, lies in its personal passage. Andrius, the story of a boys of the Apsals, Andrius, Andrius, कविताटा आशले, Andrius, जे देब्दु, तार समुद्र जात्रा बर्णो ना, to rescue Saint Matthew. Saint Matthew के शे बाचाते, एई जात्रा शुदू करा चिलो, contains a sublime description of a star. एई कवितार मुद्धे, एक्टा महा मोहिन बर्णो ना आचे किशेर, ज़रेर बर्णो ना. गात्ला, उन्यक्टी कविता, It is a martyr's conflict with fins. एटा martyr, शोहिदेर जे मिक्तु बर्ण करे, ताके इतो martyr बदी, शे martyr conflict, कास्षाते संगर्शोच्चे, with fins, स्वैतने स्षाते. And the Phoenix, Phoenix कविताटा, The most inventive creation of the school, एइ स्कुलर सच्चे स्यान्शिल स्ष्ष्ठी, gives to the legend an allegorical significance, ए लिजेंड के दिये छे एक्टा एलिगोरिकल रुपा धर्मी ताकपर्जो, against a background of exquisite natural and mystical beauty in the sinless land, एक अपराज सुन्यो एक देशे प्राकितिक एबंग, mystical oindra-jalik-shondra-jo, तो एलिर माद्ध में, स्ष्ष्ठीर माद्ध में. Next, Kovita, The Dream of the Road, It is undoubtedly the finest of all Old English religious poems in its intensity of feelings, brilliance of conception and certainty of execution. तावले समस्तो प्राचिन इंग्राजी, Kovita गुलोर मद्धे, Dream of the Road, undoubtedly the finest, सब्चिये सुन्दर, क्यानो बल्ची, Intensity of feelings आचे, Brilliance of conception आचे, एबं, Citanity of execution आचे इको. तावले, Kovita, संपर के आलोचुना कोच्छिला, खादेर, Kovita, Kedmon, एबं, कीने उल्पेर, Kovita. एबं, शुरुते ही आम्रा इंट्रोडाक्षन ओ आलोचुना कोडे नियाची, नोटे? एकुन एई नोट्टी, कॉंपलूशन टांते हवे, एई नोटेर एक्टा परिशमाप्थिया मदन दिखते हवे, फर उनिवर्सिटी इसाँ. Let's go. The titles of the poem indicate a distinct change. Kovitar Shironaam Gulo indicate करे निर्दे शनादय एक्टा परिवक्तों In the choice of material, विशयर बाचाईयर खेत्रे. The more ferocious themes of the Old Testament are replaced by the stories of New Testament. अमला देखते पाई, Old Testament एर भयानक्षप्थिम गुलो परिवत्तित होया चे, New Testament एर गल्पे. शही गल्प गुलो की? Of saints, life and their martyrdom. शही देर मृत्तु वरोन, एबं तादेर जीवन नी है. The mystical, introspective spirit, एई ओइन्रो जालिक अंतर दश्ची शत्ता of Christianity replaces the pagan strengths. Pagan strengths चोलती धाड़ा के replace कोरे चिलो, and the pictures of landscape and seascape are gentler. और एकोन आम्रा देख्ते पाई, जे landscape, भूमी भाग, बाशमुद्रे, जे द्रिश्च गुलो कोभी थाय उठे आश्चे, शे गुलो calm and quiet, अनिक शान्तो. किन्तु जखोन आम्रा heroic poetry पोड़ेची, बाएलेजियाक poetry पोड़ेची, शेखने किन्तु एई द्रिश्च गुलो calm and quiet छिलोना. In fact, to pass from the world of Kedmon into the world of Kineon is to pass from the civilization characterized by both old Norse Vars and the old German epics to the civilization of Latin Christianity. आशले आम्रा Kedmon थेके किने उल्पे रही जगोते, सिस्टीर जगोते जावा बोलते आम्रा बुजी उतिक्रम कोची, शेई सब्भता, जे सब्भता पी उल्थ बाव ओल्लोर्स भार्स पडर मद्धो में आम्रा जेनेची, शेखन थेके, ओल्ड जर्मन एपिक केल जगोतो आम्रा देखेची, सेखन थेके, आम्रा चोले आश्ची, लत्म्रा बीण थेखनेडी आम्रा अश्वता है mentality फ़ले, वे एक स्वेड़ बुली कंशिए अजूश में अच्छिज़ लेक पर तेहब। चौब अजस्तुद्स आप्सट्ग अईंग गई, आप बदेघार उप्सक्रणी यह जए एक लीओ किन आई एक अजुए प्ट्टियों आए फुल्फिल्में और बेस्ट पर यू थैंक्स अलॉट